नमस्कार, मैं Dr. Anjali Sharma, assistant professor, MS college Bikaner. आज की क्लास में हम पैटर्न making के बारे में चर्चा करेंगे। बॉडी के एक या एक से अधिक पार्ट को फिट करने के लिए फ्लैट पीस फैब्रिक को शेप देने या मैनिपुलेट करने की कला ही पैटर्न making है। पैटर्न making इस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं कि ये सभी पोजीशन में अच्छी फिटिंग दे सकें। अब हम बात करते हैं पैटर्न की। एक फ्लैट पीस फैब्रिक को गारमेंट में चेंज करने के लिए एक प्लान की ज़रूरत होती है। इस प्लान को ही पैटर्न कहा जाता है। पैटर्न making की थ्री टेक्निक्स होती हैं, drafting, draping and flat pattern. सबसे पहले हम बात करते हैं ड्राफ्टिंग मेथड की। इस मेथड में डिज़ाइनर बॉडी मेजरमेंट चार्ट को यूज़ करता है पैटर्न को डिज़ाइन करने के लिए। ये पैटर्न्स एक्यूरेट मेजरमेंट से बनाए जाते हैं, इसीलिए मेजरमेंट स्पेशलिस्ट द्वारा लिया जाना चाहिए और यदि मेजरमेंट सही न लिए गए हों तो डिज़ाइन का इफ़ेक्ट ख़राब हो जाता है। ये मेथड अधिक इफ़ेक्टिव व इकोनॉमिकल मेथड होता है। ड्राफ्टिंग ब्राउन पेपर पर की जानी चाहिए जो कि बहुत पतला न हो। ड्राफ्टिंग के लिए शार्प पेंसिल और रूलर्स का यूज़ करना चाहिए जिससे ड्राफ्टिंग एक्यूरेट बन सके। ड्राफ्टिंग मेथड के कुछ, कुछ एडवांटेजेस हैं। पहला ये कि जिस व्यक्ति के लिए बनाया जा रहा है उस पर प्रॉपर फिटिंग देता है। सेकंड ये कि ये एक इकोनॉमिक मेथड है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। ड्राफ्टिंग मेथड की कुछ लिमिटेशंस भी हैं जो इस प्रकार हैं। पहला ये कि स्किल्ड पर्सन के अलावा हर व्यक्ति एक्यूरेट मेजरमेंट नहीं ले सकता, इसीलिए कई बार ड्रेस की फिटिंग में प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट ये, इस मेथड के लिए हर बार मेजरमेंट लेने की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट, विमेन फैशन बहुत ही जल्दी चेंज होते हैं, इसीलिए इस मेथड को हम विमेन फैशन डिज़ाइनिंग के लिए प्रैक्टिकली यूज़ नहीं कर सकते। ये मेथड मैन डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उनके डिज़ाइंस स्थिर होते हैं। नेक्स्ट है, इस मेथड का सक्सेस इस बात पर निर्भर करता है कि कितनी प्रीवियस नॉलेज डिज़ाइनर को है। नेक्स्ट है, ये मेथड उन कंपनी द्वारा यूज़ किया जाता है जो कि रेडीमेड पैटर्न बनाते हैं।
अब हम बात करते हैं ड्रेपिंग मेथड की। ये एक आर्टिस्टिक मेथड है जिसमें डिज़ाइनर पैटर्न को डमी या ड्रेस फॉर्म के ऊपर फैब्रिक को फिट करके बनाते हैं। पैटर्न डमी पर क्रिएट होता है, इसीलिए डिज़ायर्ड इफेक्ट सीधे देख सकते हैं। ये मेथड सबसे पहले फ्रांस में शुरू हुआ था। ड्राफ्टिंग मेथड की तरह ही ड्रेपिंग मेथड की भी कुछ एडवांटेजेस हैं जो इस प्रकार हैं। पहली ये है कि फाइनल गारमेंट का इफेक्ट डमी पर सीधे देखा जा सकता है। नेक्स्ट ये है कि कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन को इस मेथड से आसानी से बनाया जा सकता है। नेक्स्ट, फाइनल स्टिचिंग से पहले डिज़ाइन की एक्चुअल अपीयरेंस को देख सकते हैं और यदि इसमें चेंज की ज़रूरत हो तो उसे कर सकते हैं। नेक्स्ट, चीपर क्वालिटी के मटेरियल को यूज़ करके एक ही पैटर्न को बहुत सारे डिज़ाइंस, एक ही पैटर्न के बहुत सारे डिज़ाइन ट्राई किए जा सकते हैं। ड्रेपिंग मेथड की भी कुछ डिसएडवांटेजेस हैं जो इस प्रकार हैं। डमी की डुप्लीकेट होनी चाहिए, डमी पर्सन की डुप्लीकेट होनी चाहिए, वह परफेक्ट होनी चाहिए। नेक्स्ट है, डमी बनाना एक बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क होता है क्योंकि हर व्यक्ति के लिए अलग डमी बार बार बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता। नेक्स्ट इसकी डिसएडवांटेज है कि डमी स्टोरेज भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट, ये मेथड कॉस्टली, टाइम कंज्यूमिंग होता है। नेक्स्ट डिसएडवांटेज है कि डिज़ाइन का सेम इफेक्ट प्रोड्यूस करने के लिए अधिक फैब्रिक की आवश्यकता हमें बार बार पड़ती है। नेक्स्ट, ये एक्स्ट्रा फैब्रिक की आवश्यकता होती है और अच्छा रिजल्ट प्राप्त करने के लिए अधिक टैलेंट व ट्रेनिंग की आवश्यकता भी इस मेथड के लिए पड़ती है। अब है फ्लैट पैटर्न making मेथड। इस मेथड में फाउंडेशन पैटर्न का यूज़ किया जाता है जो कि बॉडी बॉडी मेजरमेंट के अनुसार बने होते हैं। यह बेसिक पैटर्न दूसरी डिज़ाइन बनाने के लिए बेस पैटर्न का काम करता है। फ्लैट पैटर्न की नॉलेज पैटर्न में ऑल्ट्रेशन को समझाने में ज़्यादा हेल्प करती है। ये डिज़ाइनर को ये भी बताती है कि फिटिंग डार्ट को कैसे मैनिपुलेट करना है तथा कैसे उसको गैदर्स में या लाइन में कन्वर्ट करना है। ड्राफ्टिंग और ड्रेपिंग मेथड की तरह ही फ्लैट पैटर्न making मेथड की भी कुछ एडवांटेजेस होती हैं जो इस प्रकार हैं। ये मेथड कमर्शियल लेवल पर पैटर्न को फिट करने की एबिलिटी देता है। नेक्स्ट है, ग्रेन को इफेक्टिवली यूज़ करने की नॉलेज ये मेथड देता है। नेक्स्ट, इस मेथड द्वारा पुराने पैटर्न को रीस्टाइल करने की भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, इस मेथड के लिए बहुत ज़्यादा स्किल की आवश्यकता नहीं होती, इसीलिए यह यूज़ करने में आसान रहता है। नेक्स्ट है, इस मेथड को यूज़ करने के लिए डमी की आवश्यकता नहीं पड़ती। नेक्स्ट, इसकी एडवांटेज है कि गलतियों को समझने व दूर करने की जानकारी भी ये मेथड आसानी से देता है। तथा अंत में ये है इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज कि ये एक बहुत ही सिंपलेस्ट और चीपेस्ट मेथड होता है।
यदि हम इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करें तो इसकी कोई डिसएडवांटेज नहीं होता, इसलिए सबसे ज़्यादा यूज़फुल मेथड होता है। पेपर पैटर्न जो होते हैं उन वो दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला है पैटर्न जो कि एक व्यक्ति के लिए बनाए जाते हैं, यानी पर्सनल पेपर पैटर्न, और उसे या फिर इंडिविजुअल पेपर पैटर्न भी कहते हैं, और इसे हर डिज़ाइन के लिए अलग-अलग बनाया जाता है। और नेक्स्ट है कमर्शियल पैटर्न, जो कि एक स्टैंडर्ड मेजरमेंट के आधार पर बनाया जाता है, जो कि एक लार्ज ग्रुप को फिट करता है। इस प्रकार एक तो हो गया इंडिविजुअल पेपर पैटर्न और दूसरा हो गया कमर्शियल पेपर पैटर्न। इंडिविजुअल जो इंडिविजुअल पर के लिए होता है और कमर्शियल जो कि एक लार्ज ग्रुप के लिए बनाया जा सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं पर्सनल ड्राफ्टेड पैटर्न की। It is a it is drafted to the individual person. ये इंडिविजुअल पर्सन के लिए बनाया जाता है, ये हम पहले बा, बात कर चुके हैं इस बारे में। इस मेथड की कुछ एडवांटेजेस या मेरिट्स हैं जो इस प्रकार हैं। कमर्शियल पैटर्न परचेज करने की बजाय खुद के लिए पैटर्न ड्राफ्ट करना आसान होता है। ये इंडिविजुअल मेथड इकोनॉमिक मेथड होता है। ये पर्सनल मेजरमेंट पर बेस्ड होता है, इसीलिए अच्छी फिटिंग देता है दूसरे पैटर्न की अपेक्षा। नेक्स्ट है, नए नए डिज़ाइन क्रिएट करने के कारण ये व्यक्ति को ज़्यादा सेटिस्फैक्शन देता है। और इंडिविजुअल मेथड की कुछ इंडिविजुअल पैटर्न की पेपर पैटर्न की कुछ डिसएडवांटेजेस हैं जो इस प्रकार हैं। If a person is not able to draft any pattern do not draft it. मतलब अगर वो उसे ड्राफ्ट बनाने में एबिलिटी नहीं है उसकी तो ड्राफ्टिंग नहीं कर सकता। और नेक्स्ट है, हर स्टाइल के लिए मेजरमेंट हर बार लेना पड़ता है, इस कारण ये टाइम कंज्यूमिंग मेथड होता है। अब हम बात करते हैं कमर्शियल पेपर पैटर्न की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की। कमर्शियल पेपर पैटर्न वो पेपर पैटर्न होते हैं जो कि एक लार्ज ग्रुप पर फिट होते हैं। वे पैटर्न जो कि एक बहुत बड़े ग्रुप के लिए अवेलेबल होते हैं और उन्हें उन पर फिट होते हैं या उनके लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, वो कमर्शियल पैटर्न कहलाते हैं। ये पैटर्न स्टैंडर्ड बॉडी मेजरमेंट से बनाए जाते हैं। इसके एडवांटेजेस ये हैं कि यदि किसी व्यक्ति के मेजरमेंट स्टैंडर्ड मेजरमेंट से मैच करते हैं तो उसे ड्राफ्ट करने की बजाय कमर्शियल पैटर्न खरीदना आसान होता है। यानी सीधे ही कमर्शियल पैटर्न हम मार्केट से खरीद सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग ड्रेस को हम डिज़ाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज ये है कि ये एक टाइम कंज्यूमिंग मेथड नहीं होता।
नेक्स्ट है, ये ड्राफ्टेड या होम मेड पैटर्न की अपेक्षा ज़्यादा फिटिंग देते हैं। नेक्स्ट है, अनएक्सपीरियंस व्यक्ति को भी ये ज़्यादा फिटिंग देते हैं और वो आराम से डिज़ाइनिंग कर सकता है। इसके कुछ डी डीमेरिट्स भी होते हैं कमर्शियल पेपर पैटर्न के। सबसे पहले ये है कि ये एक एक्सपेंसिव मेथड है क्योंकि इन्हें मार्केट से ख़रीदना पड़ता है। नेक्स्ट ये है कि पैटर्न विभिन्न प्रकार के गारमेंट्स के लिए इंडिया में अवेलेबल नहीं होते। नेक्स्ट इसका डिसएडवांटेज ये है कि यदि मेजरमेंट स्टैंडर्ड मेजरमेंट के इक्वल न हो तो ये बहुत अच्छी फिटिंग नहीं देता है। जिस प्रकार से हम देखते हैं कि यदि मार्केट से हम कोई ड्रेस खरीद कर लाते हैं स्टैंडर्ड मेजरमेंट के अकॉर्डिंग तो ज़रूरी नहीं कि हमें प्रॉपर फिटिंग दे और हम एक जो ड्रेस खुद स्टिच करवाते हैं वो प्रॉपर फिटिंग देती है। तो सेम चीज़ इसमें भी होती है कि यदि मेजरमेंट स्टैंडर्ड मेजरमेंट से इक्वल ना हो तो ये अच्छी फिटिंग हमें गारमेंट में नहीं प्रोवाइड करता। नेक्स्ट ये कि ये पेपर्स पर बने होते हैं, इस कारण एक से ज़्यादा यूज़ नहीं होते और कम ड्यूरेबल होते हैं और इन्हें स्टोर नहीं किया जा सकता।